Hello student, ksn chemistry classes में आपका swagat है। आज हम केमिस्ट्री नाइन्थ व फर्स्ट ईयर के लिए केमिस्ट्री में हम पढ़ेंगे समस्थानिक व समभारिक को, ठीक है। नाइन्थ के हिसाब से समझाएंगे और फर्स्ट ईयर के हिसाब से भी थोड़ा विस्तार से बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, समस्थानिक को इंग्लिश में कहते हैं Isotopes, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले जो समस्थानिक का प्रयोग है वो सोडी ने किया था। किसने किया था समस्थानिक का प्रयोग? सबसे पहले किसने किया था? सोडी ने किया था। ये एक नई चीज़ है फर्स्ट ईयर में और नाइन्थ दोनों लोग जान लें कि सर्वप्रथम जो आपका Isotopes का शब्द का प्रयोग जो है वो सोडी ने किया था। देखिए, समस्थानिक का मीनिंग होता है, सम मीन्स होता है समान, ठीक है, समान। और इसको ऐसे समझ लो, सम का इंग्लिश में समझते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा अच्छा समझ में आ जाएगा। आइसो का मतलब होता है सेम, सेम का मतलब समान, और टोप्स का मतलब होता है प्लेस यानी जगह। कहने का मतलब है समस्थानिक को आवर्त सारणी में एक ही स्थान पर रखे गए, यानी आवर्त सारणी में क्या रखा गया है, एक ही स्थान पर रखा गया है। देखिए कैसे, देखिए क्या है, हाइड, देखिए पहले तो इसकी डेफिनेशन देख लीजिए। एक ही तत्व के परमाणु, ठीक है, क्या कह रहे हैं, एक ही तत्व, तीनों क्या है, हाइड्रोजन है, एक ही तत्व के परमाणु कह रहा है, तो तीनों क्या है, हाइड्रोजन है कि नहीं है, एक ही तत्व के परमाणु, परमाणु क्या, हाइड्रोजन है जो, ठीक है। हमने खाली अगर मैं यहाँ पर लिख दूं H तो ये परमाणु है, और H2 लिख दूं तो ये अणु है, ठीक है। यहाँ पर हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, यहाँ हाइड्रोजन का एक परमाणु है, तो ये इसको कह दिया हाइड्रोजन परमाणु, और यहाँ दो परमाणु जुड़ गए हैं, तो दो परमाणुओं के जुड़ने से क्या बनता है, अणु बनता है। तो जब अणु बनता है तो इसको अणु कह देते हैं। तो यहाँ पर केवल क्या है, one H one, one H two, one H three, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन परमाणु एक ही तत्व, मतलब सेम तत्व है, तीनों हाइड्रोजन है और क्या है, परमाणु, जिनकी परमाणु संख्या समान होती है। नीचे जो लिखे हुए हैं वो क्या है, ये हैं परमाणु संख्या इन्हें कहते हैं या परमाणु क्रमांक कहते हैं। देखिए सभी क्या है, एक एक है, समान है, परंतु परमाणु भार अलग अलग होता है। तो देखिए ऊपर जो लिखे होते हैं उनको परमाणु भार कहते हैं। इसका परमाणु भार कितना है, वन, इसका कितना है टू, इसका कितना है, तो इसका परमाणु भार कितना है, तीन है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं समस्थानिक, यानी एक ही तत्व की परमाणु जिनकी परमाणु संख्या क्या हो, समान हो, परंतु परमाणु भार क्या हो, अलग अलग हो। जो नीचे लिखे हुए हैं वो परमाणु संख्या है, जो ऊपर लिखे हुए हैं वो क्या है, परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या है। तो जब आपसे कहे कि समस्थानिक की डिफिनीशन बताइए तो समस्थानिक को कह दोगे कि जब परमाणु क्रमांक समान हो और द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो तो इसको कहते हैं समस्थानिक। समस्थानिक को इंग्लिश में Isotopes कहते हैं। इसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, सोडी ने किया था, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर देखिए लैंग्वेज लिखी, इसमें परमाणु संख्या कितनी है, एक है, सबकी क्या है, एक ही एक है, परंतु परमाणु भार एक दो तीन, एक दो तीन, जो कि क्या है, अलग अलग है, ठीक है। अब आ जाइए समभारिक की बात कर लें, इसको इंग्लिश में कहते हैं Isobars, ठीक है। इसमें लिखा हुआ भिन्न भिन्न तत्व, वहां एक ही तत्व था यानी हाइड्रोजन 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 ले रहे थे, यहाँ क्या कर रहे हैं, भिन्न भिन्न तत्व ले रहे हैं। तो भिन्न भिन्न तत्वों के वे परमाणु, ठीक है, जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न है और द्रव्यमान संख्या क्या है, समान है, समभारिक कहलाते हैं। यानी हम समस्थानिक का उल्टा बोल देंगे, ठीक है। अब देखिए यहां पर भिन्न भिन्न तत्व में कौन सा लिया, A R argon, potassium, calcium. इनके देखिए परमाणु क्रमांक क्या है, अलग अलग है। आर्गन का उन-, 18 है, पोटेशियम का 19 है, कैल्शियम का 20 है। तो इनके देखिए परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न है, परंतु द्रव्यमान संख्या जो ऊपर लिखे हुए हैं वो क्या है, वो सेम है। इसकी 40, इसकी 40, इसकी 40, तीनों की क्या है, 40 है। तो यही चीज मैंने लिख रखा है कि इन तीनों तत्वों के परमाणु क्रमांक 18, 19, 20 हैं और परमाणु भार कितना है, 40 है, जो कि समान है। और यहाँ पर क्या था, इनके परमाणु क्रमांक समान थे और यहाँ क्या है, इनके परमाणु भार समान हैं। बस इतना चेंज है, इसके अलावा कोई चेंज नहीं है। तो इस तरह आपने आज जाना समस्थानिक और समभारिक के बारे में। अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को share करें और मेरे Pichhle video देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पड़े हुए हैं, वहाँ पे आप video को आसानी से देख सकते हैं। तो आज के लिए केवल इतना ही काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत।